नमस्कार, स्वागत है Money Guru टैक्स स्पेशल में आपका। मैं हूं आपके साथ शालिनी कपूर तिवारी। आज हम करने वाले हैं आपकी tax planning. जी हाँ, नया वित्त वर्ष शुरू हुआ है और अंतरिम बजट में टैक्स से जुड़े कुछ अहम बदलाव हुए थे। उन तमाम बदलावों को समझते हुए आपको भी नए सिरे से टैक्स की प्लानिंग की जरूरत है। और इसके अलावा इस साल रिटर्न फाइल करते वक्त कहीं आप LTCG भूल न जाएं, तो याद इसकी भी हम आपको दिलाएंगे। हमारे साथ शो में जुड़े हैं टैक्स एक्सपर्ट मनीष गुप्ता। स्वागत है सर शो में आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
और मनीष जी, शुरुआत जैसा कि अंतरिम बजट में कहा गया था कि पांच लाख रुपए तक जिनकी आय है उन्हें अब टैक्स नहीं भरना पड़ेगा।
जी।
इसके अलावा स्टैंडर्ड डिडक्शन की भी सीमा को बढ़ा दिया गया था, तो अब इस वित्त वर्ष से लोगों को इसका फायदा मिलना भी शुरू हो जाएगा। तो कह सकते हैं taxpayers के लिए यह फायदे का सौदा है।
निश्चित रूप से taxpayers के लिए फायदे का सौदा है। कई छूट ऐसी मिली है जो पहले नहीं मिलती थी, तो उसका सीधा सीधा फायदा टैक्स पेयर को होने वाला है। खासकर अगर हम देखें तो सैलरीड क्लास या जो मध्यम वर्ग था, जो चार से पांच लाख रुपए साल कमाता था, उनके लिए जो टैक्स बोनांजा हमारे कार्यकारी मंत्री पीयूष गोयल जी ने दिया था, कार्यकारी वित्त मंत्री, तो वो लाभ अब लोगों को मिलेगा, उनका टीडीएस इस बार नहीं कटेगा। तो सीधे सीधे छूट की बात और फायदे की बात से कार्यक्रम शुरू होगा आज का।
हम्म। पांच लाख तक की ये जो इनकम है जिसके ऊपर लोगों को टैक्स नहीं देना है, कुछ इसे लेकर के लोगों के मन में दुविधा भी थी शुरू से ही। तो मैं चाहूंगी सर एक बार फिर से आप इसे समझाएं ताकि अगर अभी भी कोई दर्शक ऐसा है जो दरअसल ये समझ रहा है कि ढाई लाख वाली जो सीमा थी उससे बढ़ा करके पांच लाख कर दिया गया, तो कम से कम अब ये दुविधा दूर हो जाए, क्योंकि नया वित्त वर्ष शुरू हो गया है और इसके साथ ही तमाम कंफ्यूजन भी लोगों की दूर हो जानी चाहिए, क्योंकि उसके बाद ही सही ढंग से tax planning हो सकती है।
देखिए, बिल्कुल कंफ्यूजन इसमें नहीं है। अगर किसी को ऐसा लगता हो तो वो प्रश्न पूछ सकता है। बाकी हम ये समझ लें, अगर किसी व्यक्ति की पांच लाख रुपए तक की कुल आय है, सभी खर्चों को जो कि उसको कानून से खर्चे मिलते हैं, अलाउड है, उनको घटाने के बाद जो भी इनकम आपकी बनती है, अगर वो अमाउंट पांच लाख रुपए से ऊपर है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है। अगर आपकी इनकम पांच लाख से ऊपर चली जाती है तो नॉर्मल टैक्स रेट से ही टैक्स रेट लगेगा, अर्थात ढाई लाख तक की छूट मिलेगी। उसके बाद ढाई से पांच पर पांच परसेंट के दर से इनकम टैक्स लगेगा। ये बिल्कुल सीधा साधा नियम अब हो चुका है और इसमें कोई कंफ्यूजन की संभावना नहीं दिखती है।
ऑल राइट, तो कई आपको फायदे हुए हैं इस बार जो अंतरिम बजट आया था उसमें। और व्यूवर्स को मैं एक बार याद भी दिला दूं कि आप भी अगर चाहें मनीष जी से सवाल पूछना तो Twitter और Facebook दोनों ही जगह हम लाइव हैं। कमेंट सेक्शन में टैक्स से जुड़ी आप अपनी क्वेरी लिखिए और मनीष जी उसका समाधान आपको बताएँगे। मनीष जी, एक सवाल मेरा और है, टीडीएस की जो सीमा थी उसे तो बढ़ा करके फोर्टी थाउजेंड कर दिया गया है, मतलब अभी तक जो सीमा दस हजार थी उसे बढ़ा के चालीस हजार कर दिया गया।
बिल्कुल।
अब सवाल मेरा यहाँ पर यह है कि आप ये माने कि मेरे पास तीन बैंक में अलग अलग एफडीज चल रही हैं, मुझे उन तीनों ही एफडी से इंटरेस्ट मिल रहा है। अब आप मुझे ये बताएँ कि तीन बैंक में अलग अलग एफडीज है और उसकी सीमा अगर चालीस हजार से ऊपर चली जाए तो क्या ये एक बैंक अकाउंट के लिए एप्लीकेबल है या तीन चार पांच कितना भी हो सकता है?
अब सारे बैंक अकाउंट को जोड़ के ही देखा जाएगा, ठीक है। अब देखिए, आपको अब सारे बैंक अकाउंट पैन से लिंक हैं तो ये समस्या तो आपको आएगी नहीं। चालीस हजार रुपए तक अगर आपकी इंटरेस्ट तो आपको उस पर टैक्स देना ही देना है, टीडीएस कटना ही है। और ये देखिए, टीडीएस कटना कोई चिंता का विषय नहीं है। ये टीडीएस आपकी जब इनकम टैक्स कंप्यूट होगी, अगर आपकी टैक्स पे इनकम टैक्स बनता है तो उसमें से ये एडजस्ट हो जाएगा, और अगर टैक्स नहीं बनता है तो पूरा पूरा पैसा आपको वापस मिलेगा, साथ के साथ आपको इसमें ब्याज भी मिलेगा। तो टीडीएस के नाम से बिल्कुल चिंतित ना हो। इसकी लिमिट चालीस हजार तय कर दी गई है इस बार से, तो चालीस हजार तक की इंटरेस्ट पर कोई भी टीडीएस आपका नहीं कटेगा।
लेकिन मुझे उसी कंडीशन में टैक्स नहीं देना होगा अगर मैं टैक्स स्लैब के अंदर नहीं आती हूँ, अदरवाइज ये जो मेरी इनकम है ये जुड़ जाएगी मेरी ओरिजिनल इनकम में। अगर मुझे अतिरिक्त इनकम ब्याज पे मिल रही है तो दोनों को क्लब करके टैक्स देना होगा।
बिल्कुल, देखिए, एक व्यक्ति को इनकम टैक्स पाँच तरह के भागों में हो सकती है। जैसे इनकम फ्रॉम सैलरी यानी सैलरी से आए, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी यानी मकान से आए, इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन उनसे आए, कैपिटल गेन और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। तो ये जो इंटरेस्ट इनकम है ये पांचवी कैटेगरी अर्थात income from other sources interest उसमें आएगी। तो ऐसे करके हम पाँचों इनकम का हम टोटल लगाएँगे और वो टोटल में हमें टैक्स देना है। इन पाँचों में से किसी भी हेड में कोई भी टीडीएस आपका कटा हो, चाहे वो रेंट पे कटा हो, चाहे वो आपने इंटरेस्ट पे कटा हो या आपके किसी प्रॉपर्टी की सेल पे कटा हो, उसका बेनिफिट आपके टैक्स पेमेंट में से एडजस्ट कर लिया जाएगा। अगर कुछ एक्स्ट्रा होगा तो आपको रिफंड जरूर मिलेगा।
और इसी को आगे बढ़ाते हुए चूँकि टीडीएस की बात यहाँ पर हो ही रही है तो रेंटल इनकम के ऊपर भी कुछ नए प्रावधान अब आए हैं, छूट बढ़ा दी गई है, ये क्या कुछ है?
बिल्कुल, दो लाख चालीस हजार रुपए तक के रेंट के पेमेंट पर अब कोई टीडीएस नहीं काटा जाएगा। इसको अब दो तरीके से समझें, अगर आप किराएदार हैं तो, और अगर आप मकान मालिक हैं तो। अगर आप मकान मालिक हैं तो आपको टीडीएस दो लाख चालीस हजार तक नहीं कटेगा। जैसे आपके पास कोई मकान है, उस पर करीब बीस हजार रुपये महीना रेंट आता है, अठारह हजार रुपये महीना रेंट आता है, तो किराएदार आपका टीडीएस नहीं काटेगा, जिसका नतीजा ये होगा कि आपका जो पैसा इनकम टैक्स विभाग में फंस जाता था वो नहीं फंसेगा। तो इनकम टैक्स ने यहां पर आपको एक लाभ दिया है, जो लिमिट पहले एक लाख अस्सी हजार थी, अर्थात पंद्रह हजार रुपए महीने तक के रेंट पे आपका टीडीएस नहीं कटता था, अब वो लिमिट आपकी पंद्रह हजार से बढ़ाकर बीस हजार यानी सालाना देखें तो दो लाख चालीस हजार कर दी गई है। तो करदाता को सीधे सीधे इस मद में फायदा हो दिखता हुआ नजर आता है।
तो मतलब हर तरह से जो करदाता का फायदा है उसका ये ख्याल इस बार रखा गया था और ये तमाम चीजें आपको ध्यान में रखते हुए अब अगले साल के लिए tax planning करनी चाहिए। और यहाँ पर नोशनल रेंट की बात कर लेना भी जरूरी हो जाता है मनीष जी, क्योंकि पहले हमने देखा है कि लोग कितना परेशान थे, काफी वक्त से मांग भी इसकी उठ रही थी और इस बार थोड़ी छूट और बढ़ा दी गई है। पहले आपको आप दूसरे मकान के ऊपर नोशनल रेंट देना ही होता था, अब वो दो मकान से आगे आपको देना होगा। तो नोशनल रेंट के बारे में भी समझाएं सबसे पहले तो कि आखिर ये होता क्या है, किस तरह से आपकी आय भी नहीं होती है और आपको टैक्स भी देना पड़ता है, और उसके बाद ये भी बताएं कि चेंजेस क्या हुए हैं।
हाँ देखिए क्या होता था, अगर कोई ऐसा करदाता व्यक्ति जिसके पास कोई एक मकान है जिसमें वो स्वयं रहता है और दूसरा मकान उसके पास है, चाहे उसने वो किराए पे दे रखा हो या ना दे रखा हो, इन दोनों ही केसेस में उस मकान से रेंट जो आने वाला हो उस पर हमें टैक्स देना होता था। मैं एग्जाम्पल से समझाता हूं। जैसे शालिनी जी, आपके पास मानिए दो मकान हैं जिसमें एक में आप अपने परिवार के साथ रहती हैं और दूसरा आपने खाली छोड़ा हुआ है, या जैसे आपके माता पिता या, या भाई या बहन या कोई और रिश्तेदार रहते हैं जो आपको सच में कोई किराया नहीं देते थे। तो वर्तमान में नए प्रावधान आने से पहले इनकम टैक्स में यह प्रावधान था कि आपको उस मकान पर जिस चाहे वो खाली पड़ा हो या आपने उस पर कोई रेंट नहीं आ रहा है, आपने किसी मित्र परिवारीजनों को दे रखा है, उस पर सामान्यतः क्या रेंट आता, ये रेंट इनकम टैक्स मानकर उस रेंट की इनकम आपकी बुक्स में ले ली जाएगी और छूट देने के बाद जो भी टैक्स बनेगा वो टैक्स आपको चुकाना होगा। क्योंकि रेंट आया नहीं है लेकिन हमने डिपार्टमेंट ने मान लिया है, इसलिए इसको नोशनल यानी काल्पनिक रेंट कहते हुए इस काल्पनिक आय पर हमें सच में टैक्स देना होता था। यानी आय तो काल्पनिक थी, हुई नहीं, लेकिन इनकम टैक्स सच में चला जाता था। हमारी आ, ये सरकार ने इस परेशानी को समझा, ये अलग बात है कि उन्होंने पांचवें साल में समझा और इस दुविधा से मुक्त कर दिया। यानी अगर किसी व्यक्ति के पास दो मकान हैं जिसमें एक में वो स्वयं रहता है और दूसरे में वो उससे कोई रेंट नहीं आता, लेकिन अगर उसके पास मकान है तो ऐसे दूसरे मकान पर कोई भी नोशनल रेंट अब नहीं माना जाएगा और उस पर उसे कोई भी इनकम टैक्स नहीं देना होगा। सही मायनों में यह मध्यम वर्ग के लिए एक बड़ी छूट है। इससे जिन लोगों ने किसी तरीके से एक लोन लेके एक मकान चला के दूसरा मकान ले लिया तो उन पर इनकम टैक्स का एक्स्ट्रा बर्डन अब नहीं आता है।
चलिए, तो नोशनल रेंट के बारे में तो आप समझ गए। और सर एक सवाल हमारे पास आया है इस वक्त, आ, उसका भी जवाब आप दे दीजिए।
हाँ, मैं मैं रह गया इसमें कि अब ये, हाँ अब मैंने क्लियर कर दिया है कि वो रेंट अब एक्स्ट्रा रेंट अब नहीं देना है। जी जी सॉरी हाँ।
जी बिल्कुल।
उदयपुर से राजीव सिंह राठौड़ हमसे पूछ रहे हैं कि मैंने अपना पुश्तैनी मकान बेचा है और अब तीन नए घर बच्चों के लिए मैं खरीदना चाहता हूं, तो दो घर अगर खरीदा तब तो कैपिटल गेन टैक्स देना नहीं पड़ेगा, जैसा अभी हमने बात भी की, लेकिन अगर तीसरे फ्लैट को खरीदा है तो फिर इसके ऊपर क्या नियम कहता है?
देखिए, आपको पहले तो ये एक घर की सेक्शन इनकम टैक्स के सेक्शन 54 में आप अपना कोई भी एक मकान बेचते हैं तो उस अमाउंट उस मकान से जो कैपिटल गेन बना है उस अमाउंट से अगर आप कोई दूसरा मकान खरीदते हैं तो जितने अमाउंट से आपने नया मकान खरीदा है वो सारा का सारा कर मुक्त हो जाता था, यानी उतने कर की छूट मिल जाती थी। ये लास्ट बजट में सरकार ने ये प्रावधान किया कि ऐसी छूट अब दो मकानों पर मिल पाएगी। तो अर्थात अगर आपने ऐसे पैसे से तीन मकान खरीदे हैं, जैसे किसी के तीन बच्चे हैं तो उन्होंने कहा तीनों को एक एक मकान दे देता हूं, तो ऐसे केस में उनको यह सलाह दी जाती है कि जो सबसे महंगे दो मकान हों उन दोनों की जितनी छूट बनती है उतनी इनकम टैक्स की छूट सेक्शन 54 में ले लें और बचे अमाउंट पर आपको टैक्स देना ही होगा। तो यहां पे एक मकान पिछले सालों तक एक मकान पर ही छूट मिलती थी, अब ये छूट दो मकानों पर हो गई है।
जी।
तो अब तीसरे मकान पर आपने जो पैसा व्यय किया है, जो उन तीनों में सबसे कम कीमत का है, समझदारी दिखाते हुए आप उस इनकम पे, उस अमाउंट पर टैक्स दे दीजिए।
वित्त वर्ष शुरू हो चुका है और इसीलिए Money Guru के साथ आज आप कर रहे हैं अपनी tax planning. कई चीजें ऐसी है जिसका ख्याल रखते हुए आपको इस नए वित्त वर्ष के लिए नए सिरे से tax planning करनी चाहिए। और साथ हमारा दे रहे हैं टैक्स एक्सपर्ट मनीष गुप्ता। मनीष जी, Facebook पर एक और सवाल आया है तो उसे भी शामिल कर लेते हैं। अश्विनी पुंज हमसे पूछ रहे हैं कि what is the amount for deduction from income for medical expense on dependent spouse for further 2019-20।
देखिए, मेडिक्लेम में फिफ्टी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की छूट है, जिसमें आप अपने और अपने परिवार डिपेंडेंट्स के लिए मेडिक्लेम बेनिफिट ले सकते हैं। अगर आपके साथ कोई सीनियर सिटीजन और हैं और उनका मेडिक्लेम आपने पे किया है तो आपको फिफ्टी थाउजेंड तक का मेडिक्लेम के अंदर छूट मिलेगी अगर आपने मेडिक्लेम चेक से payment during the financial year किया हो। इसके अलावा पांच हजार रुपए तक का आपको मेडिकल हेल्थ चेकअप के लिए भी छूट दी जाएगी, जिसके लिए आपको एविडेंस अपने साथ रखना होगा।
चलिए, तो आपके सवाल का जवाब भी आपको मिल गया है और आगे बात कर लेते हैं मनीष जी, वापस एक बार टॉपिक के ऊपर आते हैं। प्रॉपर्टी पर अगर कैपिटल गेन की हम यहाँ पर बात करें तो उसके ऊपर नया नियम क्या कुछ कहता है और क्या इसके लिए किसी तरह की कैपिंग भी की गई है कि इतने लाख या इतने करोड़ के अंदर ही होना चाहिए?
जी देखिए, कैपिटल गेन में एक बड़ा महत्वपूर्ण चेंज आया है। ये पिछले बजट में ना आकर उससे पहले आया है। देखिए, पहले एक कैपिटल गेन माफ होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। सरकार ने समाजवाद के फॉर्मूले पर जाते हुए गरीबों को तो और कम आय वर्ग को तो माफी दी है, लेकिन अमीरों के लिए उन्होंने टैक्स की माफी नहीं दी है। इसके लिए उन्होंने क्या नया प्रोविजन निकाला है कि एक लाख रुपए से अधिक अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का मतलब है जहाँ आपकी इक्विटी या इक्विटी म्यूचुअल फंड एक साल से ज्यादा आपके पास रहते हैं, तो आपको उस अमाउंट को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन माना जाएगा। ऐसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर अगर आपने एक लाख रुपए से ज्यादा वित्त वर्ष में अगर कमाई की है तो उस पर आपको दस प्रतिशत के हिसाब से इनकम टैक्स देना होगा। देखिए, इसमें एक बात और ध्यान रहे, अगर किसी ने शेयर काफी पहले से ले रखे हैं तो उनके लिए इकतीस जनवरी, थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018 को बेस डेट बना दिया गया है। जैसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं, अगर किसी ने कोई शेयर 2015 में खरीदे और वो शेयर उस समय उन्होंने सौ रुपए में खरीदे और 31 जनवरी 2018 में उन शेयर्स की वैल्यू से एक हजार रुपए थी, और वो बाद में शेयर बेचने के समय, जैसे अप्रैल या मई में बेचने के समय अगर वो बारह सौ रुपए के हो गए, तो यहाँ टैक्सेबल कंप्यूटेशन सिर्फ एक बारह सौ माइनस एक हजार यानी सिर्फ दो सौ रुपए की होगी। अर्थात 31 जनवरी 2018 से पहले आपने जो भी कैपिटल गेन एक्रू किया है, कमाया है, उस पर आपको आज भी कोई टैक्स नहीं देना है। यह बड़ी महत्वपूर्ण बात है। तो टैक्स कंप्यूट करने से पहले इस बात को ध्यान रखें और भूल कर गलती से भी ज्यादा टैक्स ना दे दें।
हम्म, बिल्कुल। और इसके ऊपर मैं आगे भी आपसे समझूँगी सर, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें अभी तक तो देखिए आदत थी नहीं, अब पिछली बार से ये प्रावधान आया, तो अब अगर हम टैक्स भर रहे हैं, अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करें, तो इसका ध्यान हमें रखना होगा। लेकिन Facebook पर इंद्रजीत मंडल ने जो हमसे सवाल पूछा था, फोन लाइन पर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं और तमाम व्यूवर्स को भी मैं याद दिला दूं एक बार, हम हमेशा आपसे कहते हैं कि जब भी आप अपने सवाल हमसे पूछें, चाहे Facebook पर, ट्विटर पर या मेल के जरिए, तो अपना फोन नंबर जरूर शेयर किया कीजिए। आपका सवाल समझने में हमें मदद मिलती है। और इंद्रजीत मंडल जिन्होंने Facebook पर सवाल पूछा था, वो फोन लाइन पर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। स्वागत है सर शो में आपका, बताएं क्या जानना चाहते हैं?
हाँ, good evening ma'am, good evening sir.
जी गुड इवनिंग।
मुझे सवाल जो पूछना था, actually I am a salaried person, I am a school teacher by profession.
hmm
So before March bank ने मेरा एक, एक हाउस बिल्डिंग लोन है, तो उसके लिए जो लोन सर्टिफिकेट मुझे मिला था, प्रोविजनल लोन सर्टिफिकेट, उसमें बैंक मैनेजर ने जो मुझे लोन सर्टिफिकेट दिया उसमें लोन इंटरेस्ट की जगह पे लिख दिया फिफ्टी थाउजेंड।
ठीक है। हम्म
पर आज ही मैंने जो फाइनल लोन सर्टिफिकेट लेने गया तो वो अब हो गया ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड।
अच्छा।
तो इसका मतलब है मैंने तो जो मेरा टीडीएस जो इनकम टैक्स में देना था वो तो कम हो गया, शॉर्टफॉल हो गया। तो अब मैं क्या करूँ?
इसका मतलब है, मैं ये समझ पाया हूँ आपकी बात से कि आपको पहले गलती से गलत सर्टिफिकेट मिला और आपने वो सर्टिफिकेट देकर ज्यादा छूट क्लेम कर ली, और अब अगर आप टैक्स कंप्यूट होगा तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। आप यही कह रहे हैं ना?
हाँ सर, इसका कोई पेनाल्टी लगेगा ये?
तो ऐसी अवस्था में नहीं, आप ऐसी अवस्था में आप अपना टैक्स कंप्यूट कर लीजिए और जितना टैक्स आपको बनता है आप तुरंत जमा कर दीजिए और आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपका ऐसा टैक्स लायबिलिटी 5000 से ऊपर होगा तो आपको मामूली इंटरेस्ट 234 ए की और 234 बी की लग जाएगी, जो कुछ सौ रुपये होगी, जो आप जमा कर दीजिए और बहुत चिंता करने की इसमें आवश्यकता नहीं है। और आप अपना आसानी से रिटर्न भर के और इस इनकम को ठीक करके ही इस मद को दिखाएँ ताकि आपका टैक्स ठीक ठीक कैलकुलेट हो, अन्यथा गलती पकड़ी जाएगी तो आपको जुर्माना भी भरना पड़ सकता है।
हम्म, बिल्कुल, तो इससे हमेशा बचने की कोशिश भी करनी चाहिए, कोई भी बात छुपानी नहीं चाहिए। अगर गलती हो भी गई है तो उसे दुरुस्त करने का मौका हमेशा आपके पास रहता है। और मनीष जी, एक सवाल हमारे पास मेल के जरिए भी आया है। सुनील दास ओडिशा से हमें कहते हैं कि ये ट्रेडिंग करते हैं इक्विटी में, सिर्फ इनका यही काम है। अब अगर इन्हें इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है तो ये कौन से फॉर्म का चुनाव करें?
देखिए, ट्रेडिंग अगर आप करते हैं तो उसमें दो बातें हैं, क्या आप इन्वेस्टमेंट करते हैं या इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जैसा भी हो वैसा आएगा। लेकिन अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर पाते हैं, जैसे कि मैं समझ पा रहा हूं आपकी बात से, ऐसी स्थिति में आपको ये इनकम बिजनेस इनकम माननी होगी और बिजनेस इनकम मानने के हिसाब से आपको आईटीआर थ्री फॉर्म फाइल करना होगा।
हम्म I T R three आपको फाइल करना होगा। और तमाम जो व्यूवर्स इस वक्त देख रहे हैं, जो इंट्रा डे में काम करते हैं, शेयर मार्केट्स में काम करते हैं, उनके लिए भी ये जो जवाब है वो काफी फायदेमंद है। नोट कर लें आप इस बात को। आ, सर, एक और हमारे पास सवाल आया है, उसे भी शामिल कर लेते हैं। प्रवीण चौहान ने हमें सवाल भेजा है, कहते हैं ये कि एटी डी के अंदर कितनी छूट मिलती है और अपने अपनी पत्नी के लिए अगर इन्होंने पॉलिसी ली है तो उसमें कितनी छूट इन्हें मिल सकती है, माता पिता के लिए पॉलिसी ली है तो उसमें कितनी छूट मिल सकती है, और अगर अप्रूव्ड हॉस्पिटल में जो इलाज का खर्च है वो फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है तो ऐसी कंडीशन में टैक्स की देनदारी क्या बनेगी?
देखिए, जैसा कि हमने पहले बताया था, सामान्य व्यक्ति के लिए पच्चीस हजार रुपए तक मेडिक्लेम में छूट मिलेगी अगर आपने मेडिक्लेम को चेक से पेमेंट, चेक या एनईएफटी के द्वारा पेमेंट किया गया है। अगर आपके परिवार में सीनियर सिटीजन है और उनको मेडिकल में कवरेज किया गया है तो आपको पच्चीस हजार की अतिरिक्त छूट मिल सकती है। इसके अलावा पांच हजार रुपये हेल्थ चेकअप के मिलेंगे, हमने पहले बताया था। अब आप समझिए, अगर आपने किसी हॉस्पिटल में कोई क्लेम लिया, जैसे कोई बीमार पड़ा और आपने उसका ट्रीटमेंट कराया, अब अमाउंट चाहे आपका पचास हजार खर्च हो या तीन लाख खर्च हो, आपको जितना भी मेडिक्लेम से रिइंबर्समेंट मिलेगा आपको उसको इनकम टैक्स में कुछ भी नहीं करना है। जो खर्च हॉस्पिटल ने आपको क्लेम दिया आपको उसको कोई ट्रीटमेंट नहीं करना है, वो सारा का सारा आपका खर्च अलाउड है, वो आपकी इनकम में शामिल नहीं होगा और आप उसे आसानी से निश्चिंत होकर खर्च कर सकते हैं।
हम्म। चलिए प्रवीण जी, तो आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया। और सर एक सवाल और फेसबुक के ऊपर आया है, हालांकि ये बात हम कर चुके हैं लेकिन उस वक्त शायद ये जुड़े नहीं थे। निमेश ठक्कर ने हमसे पूछा है कि हाउसिंग रेंट की लिमिट क्या है और I am on rent paying thirteen thousand five hundred on rent.
जी, आपको थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रेंट है, चूंकि अभी जो लिमिट है वो बीस हजार रुपये तक की है, इसलिए आपको कोई टीडीएस नहीं काटना है और निश्चिंत होकर आप लैंडलॉर्ड को आप रेंट का पेमेंट करें, इनकम टैक्स की तरफ से आपको कोई समस्या नहीं होगी।
एक बार फिर से LTCG के ऊपर हम आते हैं सर, आप डिटेल में बता रहे थे और एग्जाम्पल के जरिए भी आपने समझाया, तो एक बार फिर से जरा उदाहरण देकर के समझाएं, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जो अगर लॉस में भी चल रहे हैं तो वो ये इस कंफ्यूजन में हैं कि क्या उनकी भी टैक्स की देनदारी बनती है, और अगर वो उनका बहुत पुराना खरीदा हुआ कभी शेयर है, छह साल सात साल पुराना है, बीच में प्राइस बढ़ा था, बाद में फिर कम हो गया, फिर कम में ही बेचा, तो एक बार डिटेल में इसके थोड़े गणित को बताएं कि कैसे कैलकुलेट होगा।
जी। देखिए, मैं दो तीन सिंपल सिंपल बातें समझ लें। पहली बात, फाइनली ट्रांजैक्शन में आपको लाभ होना चाहिए और वो लाभ एक लाख से ऊपर का होना चाहिए, तभी आपको टैक्स देना है, अन्यथा टैक्स नहीं देना है। पहली बात। दूसरी बात मैं इसमें यह कहना चाहूंगा, वो लाभ 31 जनवरी 2018 को जो शेयर की रेट थी उसके बाद शेयर की जो प्राइस बढ़ी है उतना लाभ अगर एक लाख से ऊपर है तभी टैक्स देना है। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कोई शेयर 31 जनवरी जो आपके पास था 31 जनवरी 2018 को 500 रुपए का था और ऐसे आपके पास 100 शेयर थे, 1000 शेयर थे। अब वो शेयर बढ़कर सपोज 800 रुपए का हो गया, तो 300 रुपए का जो लाभ है उस 300 रुपए का नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई किए जाएं जो आपने बेचे हैं, और अगर ऐसा अमाउंट निकलकर एक लाख से ऊपर जाता है तो जो एक लाख से ऊपर अमाउंट गया है मात्र उतने अमाउंट पर आपको 10% के हिसाब से टैक्स देना है।
हम्म जी। बिल्कुल, और इस बात को आप भूल भी मत जाइए, क्योंकि याद रखिए कि किसी भी तरह से किसी भी जो डिटेल है आपकी उसे छुपाना दंडनीय है। कभी भी आपको टैक्स भरते समय किसी भी बात को छुपाना नहीं चाहिए। और मनीष जी, आज हमारे साथ शो में जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
तो Money Guru में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Zee Business.